अगर आप भी इग्नू के जून 2024 टर्म एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर से इग्नू ने अपनी न्यू एग्जामिनेशन डेट शीट यानी कि जो फाइनल डेट शीट पहले जारी की गई थी उसमें फिर से बड़ा बदलाव कर दिया है और काफ़ी सारे कोर्सेज की जो एग्जामिनेशन है उनकी डेट्स में बड़ा बदलाव कर दिया है। वेल आज की इस वीडियो में डिटेल में इसी पर बात करेंगे because कहने को तो ये फाइनल डेट शीट है लेकिन इसमें भी इग्नू की ओर से लगातार बदलाव किए जा रहे हैं। तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है अगर आप इग्नू के जून 2024 टर्म एग्जाम देने वाले हैं, न केवल Practical Exam बल्कि थ्योरी के एग्जामिनेशन के लिए भी डेट शीट में बदलाव किए गए हैं। आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो वीडियो को एंड तक जरूर से देखें। साथ ही चैनल पहली बार आए हो तो मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन वाले ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टूडेंट बात करते हैं कि कर की सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दूं कि इग्नू की ओर से फाइनल डेट शीट को एकदम मजाक बना दिया है। फाइनल डेट शीट का बेसिक मीनिंग ये होता है कि वो क्लियर कट है, इसके बाद में कोई और बदलाव नहीं होंगे। जैसा इग्नू डेट शीट पे भी मेंशन करता है कि भाई इसके बाद में अगर आप अप्लाई करते हैं ना कि कोर्सेज क्लैश हो रहे हैं या फिर कुछ और प्रॉब्लम है तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है, मतलब कोई और बदलाव नहीं होंगे, ये फाइनल डेट शीट आ चुकी है। लेकिन हम ये देख रहे हैं बार बार इग्नू की ओर से बदलाव किए जा रहे हैं, तो ये फाइनल डेट शीट का जो मीनिंग है वही खुद भी भूल चुके हैं, जो इन्होंने क्लियरली डेट शीट पे मेंशन किया है, फिर भी ये भूल चुके हैं कि भाई फाइनल डेट शीट में बदलाव नहीं होना चाहिए। बट इग्नू है, यहाँ सब होता है और डेट्स में फिर से बदलाव किए गए हैं। आज आप देख रहे हैं 28 मई की अपडेट है, 27 मई पोर्टल पे गिवन है कि जो फाइनल डेट शीट से अपडेट किया गया है ओडीएल एग्जाम्स के लिए। इसके अलावा Practical Exam June 2024 की इसकी भी न्यू डेट शीट जारी की गई है और ये फाइनल डेट शीट है। लेकिन आपको बता दूं कि ये फाइनल डेट शीट तो है, लेकिन आने वाले टाइम में हो सकता है कि इनमें भी कोई बदलाव देखने को मिल जाए, जो कि अभी ऑलरेडी हम देख चुके हैं कई बार इग्नू ने फाइनल डेट शीट जारी की है और उनमें अगेन एंड अगेन बदलाव किए गए हैं। एक और फाइनल डेट शीट जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 27 मई 2024 28 तारीख को आज इग्नू की ओर से पोर्टल पे अपडेट की गई है और डेट शीट में आप डेट देखेंगे तो 27 मई 2024 है। इसमें कई सारे पेपर्स की जो डेट्स है उनको चेंज किया गया है। अभी किस कारणवश की गई इसको क्लियर आउट इग्नू ने नहीं किया है। रिशेड्यूल किए गए हैं कई सारे पेपर्स और इनकी स्पेसिफिक जानकारी मैंने टेलीग्राम पर भी दी है कौन कौन से पेपर हैं। इसके अलावा एक और चीज़ आपको बता दूं कि अगर आपका कोई ऐसा कोर्स है जो इन कैटेगरीज में नहीं आ रही, जो 2-3 पेपर हैं, तो आप लोग एक चीज़ और चेक कर लेना, जिन भी स्टूडेंट ने Hall ticket डाउनलोड किए वो एक बार फिर से लॉगिन करो। सिंपल सा प्रोसेस, आपका ज़्यादा समय नहीं लगेगा। आपको इनरोलमेंट नंबर एंटर करना है, प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है और सबमिट कर देना है। आप इतना कर लो, because होता क्या है कि इग्नू में कई बार आपके एग्जाम सेंटर और एग्जामिनेशंस की डेट्स हैं वो चेंज हो जाती हैं। एग्जाम से पहले ही कई बार हुआ है, लास्ट ईयर भी ऐसा ही हुआ था। मैं आपको अवेयर अभी फिर से कर रहा हूँ because आपने अगर अपनी ओर से चेक नहीं किया, इग्नू की ओर से चेंज हो जाएगा और इसी पोर्टल पे आएगा, फिर बाद में आपको दिक्कत हो जाएगी। लास्ट टाइम बहुत सारे स्टूडेंट का पेपर कैंसिल हो गया था, कारण कि यार उनका लास्ट मोमेंट, मतलब एग्जाम से सिर्फ 2 दिन पहले इग्नू ने पूरा का पूरा सेंटर ही कैंसिल कर दिया, न्यू सेंटर पे स्टूडेंट को भेजा गया।
अब कुछ को तो जानकारी मिल गई, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट, मतलब ये कहो कि यार मुश्किल से पाँच परसेंट स्टूडेंट को जानकारी मिली कि उनका सेंटर चेंज हुआ है और ये आर सी थ्री का था, ठीक है। और सेंटर की जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। तो ये हुआ, इसमें काफ़ी स्टूडेंट का अचानक से ही सेंटर चेंज किया और वो भी एक से दो दिन पहले, समझ लो लगभग नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट का जो पेपर था वो कैंसिल हो गया, छूट गया, क्योंकि वो पहुंच ही नहीं पाए, उनको पता ही नहीं चला। जब तक पता चला तो टाइम ड्यूरेशन कंप्लीट हो गई। भाई दो से तीन घंटे का पेपर होता है, आप नहीं पहुंचोगे तो भाई पेपर कैंसिल। अब आप अगली साल जो अगले सिक्स मंथ बाद पेपर होंगे उनमें अप्लाई कर पाएंगे। तो इसलिए आपको मैं बता रहा हूँ कि भाई आप लोग इग्नू की Hall ticket एक बार फिर से डाउनलोड कर लेना। और ये चीज़ आप ना एग्जामिनेशन के दौरान भी करना, एग्ज़ाम से एक दिन पहले चेक कर लिया कि कोई अपडेट तो नहीं है। दूसरा एक और काम आपको करना है, वो है कि आप रीजनल सेंटर की वेबसाइट भी एक बार चेक करते रहो। रीजनल सेंटर की वेबसाइट भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और अगर आप ये नहीं कर पाए तो हमारी सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो कर लो, वहाँ पे सभी अपडेट, सभी रीजनल सेंटर की जो भी अपडेट आएंगी आपको मिलती रहेंगी और पोस्ट होंगी तो उसके माध्यम से, और अगर मैसेजेस होंगे तो वो भी ड्रॉप किए जाएंगे, और वीडियोस के माध्यम से कोई इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करनी होगी तो वो भी आपको चैनल के थ्रू मिलती रहेगी। सो मेक श्योर आप सोशल मीडिया पे फॉलो कर लें, चाहे यूट्यूब चैनल हो या फिर इंस्टाग्राम, यूट्यूब और टेलीग्राम या फिर ट्विटर वगैरह हो, तो वहाँ पे भी फॉलो कर लें, सभी अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। बाकी देखो ये आपकी फाइनल डेट शीट है जो कि एग्जामिनेशन की आप देख सकते हैं। अब कई स्टूडेंट पता है क्या कमेंट करते हैं कि सर इसमें तो कोई बदलाव नहीं है। देखो आपके पर्टिकुलर कोर्स में नहीं है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट के कोर्सेज में बदलाव हुए हैं। हर एक की डेट्स सफल नहीं होती है, कुछ की डेट्स चेंज होती है, और हर एक की डेट चेंज होने लगी फिर तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी ना। बाकी डेट्स में कोई बदलाव नहीं है, सात तारीख से एग्जाम आपकी स्टार्ट होने हैं, सात से ही है, लेकिन जो पेपर्स हैं ना उनकी डेट्स बदली गई हैं, ठीक है। ये चेंजेस हैं जो आपको मैं क्लियर आउट कर रहा हूँ। बाकी ये प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की डेट शीट आपके सामने है और यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंटेड डेट आपके पास में है चौबीस मई दो हज़ार चौबीस। इसमें अगर आप प्रैक्टिकल एग्जाम्स की देखें तो यहाँ पे गिवन है पंद्रह तारीख से, यानी कि जुलाई में आपकी प्रैक्टिकल स्टार्ट होने वाले हैं। फिर सोलह तारीख को ये प्रैक्टिकल कोर्सेज हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए सत अठारह तारीख के प्रैक्टिकल कोर्स, उसके बाद में उन्नीस को जो है बीस, फिर बाईस को प्रैक्टिकल कोर्सेज हैं, इसके बाद में तेईस को होंगी, चौबीस, पच्चीस तारीख की ये लिस्ट गिवन है और छब्बीस तारीख की ये गिवन है। तो आप लोगों को यहाँ पे जो भी आपको जानकारी दी जा रही है उसके अकॉर्डिंग आप अपेयर हो सकते हैं, और, और जो भी आपके पेपर्स होंगे इसके अलावा भी कोई बदलाव होते हैं तो रीजनल सेंटर से आपको कांटेक्ट करना होगा, क्योंकि यहाँ पे गिवन भी है। देखो और ये कोर्सेज हैं जो आपके यहाँ पे गिवन नहीं है, does not have any question paper, regional centre may conduct these exam under the same date of T E P in the afternoon session mention as above, ठीक है। इन कोर्सेज के आपके गिवन होंगे, ओके। इसके अलावा ये कोर्सेज कुछ और हैं जिसमें इनके भी क्वेश्चन पेपर नहीं है, ये भी रीजनल सेंटर पे होंगे और रीजनल सेंटर डेट्स डिसाइड करेगा इस केस में। सो आपके लिए रीजनल सेंटर विजिट करना और कॉन्टैक्ट में रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी ये दोनों ही पीडीएफ आपको इग्नू की मेन वेबसाइट पे मिल जाएंगी, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं।
Student evolution division S download section में आपको मिल जाती हैं डेट शीट सेक्शन, जिसमें आपको दोनों ही डेट शीट मिल जाएंगी, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर किए हैं, वहाँ से भी देख सकते हैं। बाकी एग्जाम्स के लिए गैस पेपर और पीवाईक्यू के सॉल्यूशन रेडी हैं, आप लोग कोर्स वाइज परचेज कर सकते हैं और अपने एग्जामिनेशन की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। बहुत ही अफोर्डेबल और एकदम करेक्ट आंसर्स आपको मिलने वाले हैं। सो मेक श्योर आप चेकआउट कर लें और जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहाँ से आप एक ही क्लिक में अपनी असाइनमेंट्स या फिर गैस पेपर और पीवाईक्यू परचेज कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में नहीं पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें और ऐसी और अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें।